जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ट्रेडमैन सभी ट्रेड का बाप है, किस तरह से ट्रेडमैन की नौकरी सभी नौकरियों से बिंदास है। आर्मी के अंदर ट्रेडमैन की सब ट्रेड होती हैं, उनके सभी ट्रेड्स के क्या क्या काम होते हैं, वर्दी, राइफल, स्टार लगते हैं कि नहीं और कैसे आप लगा सकते हैं आगे का प्रमोशन, एग्ज़ाम माफ़ कैसे करवा सकते हैं। तो ट्रेडमैन की ए टू जेड जानकारी हम बताएंगे टॉप टू बॉटम। वीडियो को अंत तक देखिएगा, स्किप ना करें। काम क्या होते हैं दोस्तों, दसवीं से अगर भर्ती हो तो काम क्या होते हैं। सबसे पहले दोस्तों होता है स्टीवर्ड, इसके बाद शेफ़ यानी कि कुक। कुक की वैकेंसी सबसे ज़्यादा होती है, जिसके अंदर आपको जवान अधिकारियों के लिए अलग-अलग तरह का खाना बनाना होता है डेली बेसिस पे, और इसके लिए आपको स्पेशल ट्रेनिंग भी दी जाती है। आर्टिशन वुडवर्क, जिसमें दोस्तों आपको लकड़ियों का काम करना होता है। इसके बाद होता है वॉशरमैन यानी कि धोबी, मशीनों के अंदर कपड़े वॉश किए जाते हैं, ड्राई किए जाते हैं और दोस्तों जैसे कि लॉन्ड्री में प्रेस किया जाता है आयरन, उस तरह से आपको आयरन करना होता है। ड्रेसर यानी कि दोस्तों बार बार को ड्रेसर कहा जाता है। आपको सभी जवानों की हेयर कटिंग एक ही स्टाइल में ट्रिमर से करनी होती है और इसमें आपको कभी-कभी टिप्स भी मिल जाती है। टेलर, दोस्तों सभी जवानों के जो वर्दी होती है सिलाई करने का काम टेलर का होता है, या फिर टूट फूट हो जाने से उसको सिलाई करके रिपेयर करने का काम टेलर का होता है। सपोर्टिंग स्टाफ, दोस्तों जितने भी इक्विपमेंट्स होते हैं अगर उनको कुछ टूट फूट होने से उनको रिपेयर करना होता है तो ई बी आर होता है, उसको रिपेयर करने का काम इक्विपमेंट रिपेयर यानी कि सपोर्टिंग स्टाफ का होता है। इसके बाद पेंटर, दोस्तों जितनी भी पेंटिंग वाला काम होता है इंडियन आर्मी के व्हीकल्स पे पेंटिंग हो या फिर बिल्डिंग्स पे, वो पेंटिंग वाला काम जो है पेंटर का होता है। म्यूजिशियन या फिर बुगलर बोल सकते हैं उसको, इनका काम होता है दोस्तों जो बिगुल बजाने का काम वो म्यूजिशियन का होता है। अगर आपको कुछ बजाना आता है या फिर बिगुल बजाना आता है तो दोस्तों आप म्यूजिशियन से भी अप्लाई कर सकते हैं। आठवीं पास, आठवीं पास से क्या-क्या काम होते हैं, तो आठवीं पास की यहाँ पे दो ही ट्रेड होती है, हाउस कीपर और मेस कीपर। नाम से ही पता चलता है हाउस कीपर मेस कीपर मतलब है दोस्तों हाउस और घर का और मेस का, दोनों को ही अच्छे से क्लीनिंग करना। जैसे कि दोस्तों होटल मैनेजमेंट के बाद आपको सिखाया जाता है किस तरह से उसको तरतीब वाइज मेस में लेआउटिंग करना होती है, सर्व करना होता है, वो सारे काम हाउस कीपर मेस कीपर के आठवीं पास भर्ती के बाद होता है। इसके बाद हम बात करते हैं एनसीसी अगर आपके पास है तो क्या फ़ायदे मिलेंगे। एनसीसी दोस्तों आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है, सीधा भर्ती हो जाओगे फिजिकल मेडिकल निकालने के बाद। मगर आपके पास ए और बी सर्टिफिकेट है तो उसके आपको बोनस मार्क्स दिए जाते हैं। कम एजुकेशन के साथ आप इसमें भर्ती हो सकते हैं। कैसे? आपको सिर्फ आठवीं में सिंपल पास और या फिर दसवीं में सिंपल पास होना रहता है। हर ट्रेड के लिए आपको दोस्तों यहाँ पे एग्रीगेट मांगा जाता है, मगर ट्रेडमैन में कोई एग्रीगेट नहीं मांगा गया है।
वर्दी और राइफल की बात करते हैं, मिलती है कि नहीं? दोस्तों, इंडियन आर्मी में चाहे कोई भी ट्रेड हो, वर्दी सभी को मिलती है। राइफल यानी कि लड़ाई के दौरान अगर ऐसी नौबत आती है तो आपको राइफल भी दी जाती है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हम बात करते हैं स्टार कैसे लगाएँ। दोस्तों, जब आप भर्ती होते हैं तो इसमें लांस नायक या फिर सिपाही से भर्ती होते हैं और यहाँ पे आप हवलदार तक जाते हैं। मगर स्टार आगे लगाना है, आगे का प्रमोशन पाना है तो आपको क्या करना होगा, उसके लिए दोस्तों मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है जिसको आप आई बटन में देख सकते हैं कि अग्निवीर से स्टार कैसे लगाएँ। उसके लिए दोस्तों आपको army cadet college S entry pass करना होती है, उसके बाद आप इसमें स्टार लगा सकते हैं। उस डिटेल देखने के लिए ये वीडियो ज़रूर देखें। कितने दिन माँ बाप के पास रह सकते हैं? अग्निवीर के अंदर आप 30 दिन एनुअल लीव जा सकते हैं और डॉक्टर के परामर्श के हिसाब से अगर शारीरिक कोई प्रॉब्लम है तो आप एक्स्ट्रा छुट्टी जा सकते हैं। इसके अलावा फिजिकल मेजरमेंट क्या होता है अग्निवीर ट्रेडमैन का, तो आपको बता दें ये सब अलग अलग स्टेट और रीजन वाइज होता है। तो एक से 170 सेंटीमीटर के अंदर आपकी हाइट होनी चाहिए, जो कि जीडी से कम मांगी गई है। छिहत्तर सेंटीमीटर की छाती में पाँच सेंटीमीटर का फुलाव आना चाहिए, अड़तालीस से पचास के जी तक वेट होना चाहिए। दोस्तों आगे बात करते हैं चयन प्रक्रिया इसकी क्या होती है, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, फिजिकल मेजरमेंट होता है, इसके बाद मेडिकल टेस्ट भी होता है और लिखित परीक्षा इस तरह से होती है कि जिसमें आपको इस तरह से क्वेश्चन पेपर पूछा जाता है। सिलेबस ऐसा है कि जनरल नॉलेज के पंद्रह क्वेश्चन होते हैं, लॉजिकल रीजनिंग के पाँच पाँच क्वेश्चन होते हैं, जनरल साइंस के पंद्रह क्वेश्चन और मैथ के पंद्रह क्वेश्चन होते हैं। आपको टोटल मिनिमम बत्तीस मार्क्स तो लाना ही होता है। एनसीसी सी सर्टिफिकेट के लिए एग्जाम माफ़ हो जाती है। बात करते हैं दोस्तों आर्मी के अलावा भी ट्रेडमैन के मौके कहाँ कहाँ होते हैं, तो ट्रेडमैन दोस्तों C R P F, I T B P, C I S F, S S B, B S F, Assam rifle के अंदर भी ट्रेडमैन की नौकरी खुलती है, जिसमें दोस्तों गर्ल्स भी अप्लाई कर सकती हैं। इसके लिए आपको कक्षा दसवीं पास होना रहेगा, हाइट एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर और 170 सेंटीमीटर के बीच में होनी चाहिए। गर्ल्स के लिए 155 सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। फ्रेंड्स आपको बता दें कि बिना वर्दी वाले भी ट्रेडमैन होते हैं और वो कैसे भर्ती होते हैं, जिनको ग्रुप सी सिविलियन कहा जाता है, उसके लिए आपको कक्षा दसवीं पास होनी चाहिए। लड़कियां भी इसमें भर्ती हो सकती है, हाइट का कोई क्राइटेरिया नहीं है और ना ही कोई रनिंग वगैरह करनी होती है। मगर इसमें जो ट्रेड्स आपको मिलेंगी वो ये हैं कि cook, civilian catering instructor, M T S, multi task staff होते हैं, जिसमें चौकीदार वगैरह इस टाइप से कुछ काम होता है, माली, गार्डनर, मैसेंजर, ठीक है। इसके अलावा टिन स्मिथ, ई बी आर जो कि equipment repair, barber, camp guard, driver, cleaner, ये सारी पोस्ट इसमें होती है। 18 से 25 साल तक की एज रिक्वायरमेंट भी होती है दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर, कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।